हेलो एबरिवन मैं मेथुन सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आसा करता हूँ आप सभी बहुत अश्य होंगे भारती राष्टिय कॉंग्रेस इसके बारे में आपने पढ़ रखा आओगा इंडिया नेशनल मुवमेंट यहां से देखो आठ प्रसन आपके बनने वाले हैं common paper में और 1 to 5 वाले के लिए अलग से question बनेंगे जिनका sst paper है 6 to 8 में 9 10 में वहां से भी आपको बहुत सारे प्रसन यहीं से देखने को मिलेगा तो भारती राष्टी यह आंदोलन को हम लोग सुरू करेंगे और मैं आपको आज की class खतम होते होते हैं इतनी assurity देता हूँ कि 8 मार्ट सापके यहां से जरूर आ जाएंगे तो चलिए very first question से इसकी सुरूआत करते हैं भारती राष्टी कॉंग्रेस के स्थापना किस वर्स हुई थी देखो बड़ा यह असान सा question लगेगा लेकिन इसके explanation में जब मैं जाओंगा ता आपको पता चलेगा कि बहुत सारी चीज़ें आपको नहीं आती थी सिधा answer मैं बता देता हूं 1885 यह तो बोलोगे मुझे भी आता था लेकिन जो चीज़ें extra है वो आप हम लोग जानने की कोसिस करेंगे भारती राष्टी कॉंग्रेस का पुराना नाम आपसे exam में पोच लिया जाएगा अब वहां पर आपको समस्य आएगी सबसे पहले pen paper ले Congress रखा गया तो इसे किसने suggestion दिया कि भाई इसका नाम बदल कर रखा जाना चाहिए तो याद रखेगा उस बैक्तिका नाम क्या था दादा भाई नरोजी ने कहा कि इसका नाम भारती राष्टे Congress कर दिया जाए किसने कहा था दादा भाई नरोजी ने चलिए यह तो आपको इतनी दो एक्स्ट्रा जानकारी मैंने दी अब इसके गठन के समय जो है सचीव कौन थे अच्छली इसे फादर आप जो है फादर आप जो है इंडियन नेशनल कॉंग्रेस आप बोल सकते हो उनका नाम है ए-o-hume ये भी आप वियाद रखना ये भी बहुत इंपोर्टेंट है लगातार 21 बरसों तक ये कौंग्रेस के क्या रहे थे सचीव रहे थे ये भी इंपोर्टेंट है बात में इनको जो है एक अधिवेशन में उसके बारे में आगे मैं बताऊंगा गाली ग्लॉस किया गया तो फिर इन्होंने इस्तिफार देकर वापस ये चले गए ठीक है फ्रोटे चीजों को उठाया जाता है तो इनको ध्यान में रखना आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है ग्रूप आप पीपल जो है कॉंग्रेस को कहा जाता है यहां तक सारी बातें अगर आपको समझ में आ गई तो लगे हाथ एक आसान वाला प्रसन भी हम लोग देख भारती राष्टे कॉंग्रेस के अध्यक्ष कौन थे तो देखिए डवलू सी बनर जी इनका नाम था ठीक है डवलू सी बनर जी यह क्या थे कॉंग्रेस के पर्थम अध्यक्ष थे यहां तक सारी बातें हो गई और यह जो कॉंसेप्ट है यहां पे भारती राष्टे बंबे में कि अब यह जो होगा वो बंबे में होगा तो याद रखेगा पहला जो भारती राष्टे कॉंग्रेस का दिवेशन था 1885 में हुआ था कहाँ पर तो बंबे में हुआ था और उस जगह का नाम आपसे पर्टिकुलरली पूछ लिया जाए तो मैं सौट में हो कहां पर हुआ था यहां तक सारी जानकारी किलियर हो गई पहले अदिवेशन में कितने लोगों ने पांटिसिपेशन करी थी खितने लोगों ने यहां पर पांटिसिपेशन करी थी एक और बात याद रखना है आप बियु पियत त्यारी 3.0 या फोर के लिए जा रहे हो देखवात याद रखना है, बिहार से question पढ़ेंगे, तो भारती राष्टी कॉंग्रेस की जो पर्थम अधियक्चा, I mean जो एक मिनट, मैं इसे सारे को रब कर देता हूं, देखो, 1885 में जो पहला अधिवेशन हुआ था, बिहार से कितने लोग सामिल हुए थे, exam में question पूछा जा चुका है, तो याद रखिएगा, बिहार से यहाँ पर एक भी वेक्ती सामिल नहीं हुए थे, जीरो इसका answer होगा, आगे बढ़ेंगे, और बिहार से पहली बार कितने लोग सामिल हुए, अधर जगहों से कितने लोग, कितने मुसलिम नेता यहाँ पर सामिल हुए, कितन चंपारन सत्यागरा के बारे में पहला सवाल है मेरा, चंपारन सत्यागरा जो है, किसके बुलावे पे गांदे जी बिहार आये थे, उस वेक्ती का नाम आपको बताना है, पहला कोश्चन बढ़ा ही आसान है, मुझपरपुर बमकांड हुआ था, उसके मुक जो अभियुक् जो कहां पर हुआ था, बिहार में, चलो बता दो आप, पटना में भी बता सकते हूँ, दोनों के कोश्चन का जो है, आप जवाब देना, पटना में और बिहार में किसने किया था, चौता सवाल, बड़ा ही असान सवाल है, बार-बार एंग्जा में पूछा जाता है, नाइ भारती एरास्टी कॉंग्रेस के प्रतम अधिवेशन में कितने परतिनीद्यों ने भाग लिया, इसका आंसर मैंने पिछले, पिछले कोशन में जो है, एक्स्प्लेइन कर दिया था, 72 लोगों ने यहाँ पर पाटिशिपेशन करी थी, आंसर आपका C हो जाएगा, अच्छी इसी बात है, वहाँ से सबसे अधिक व्यक्ति जो की 38 व्यक्ति यहाँ पर पहुंचे थी, दूसरे नमर पे कौन था भाई, दूसरे नमर पे था मदराश, दूसरे नमर पे कौन था, मदराश आप हिंदी में भी लिख लेना, मदराश से टोटल यहाँ पर व्यक्ति टोटल एक मिनिट यह रहा हूँ पंजाब से यहां पे टोटल तीन लोग यहां पे पहुंचे थे पांचवा अब यहां से देखो एक और कुश्चन बनेगा टोटल बहतर थे 38, 27, 3 और पांचवा नमर पे कौन है तो याद रखिएगा पांचवा नमर पे यहां पे आपको बंगाल देखेगा यहां से भी टोटल तीन ही वेक्ती यहां पे पांटिसिपेशन इन्होंने करी थी कितने लोगों ने तीन लोगों ने तो आब एड कर लो बहतर आपको मिल जा महिला का पहली बार यहां पे पांटिसिपेशन हुआ था पहली बार यहां पे महिला आई थी कितने लोग यहां पे पहुंचे थे कितने महिला आए तो 6 महिला आए और यह महिला आए खास करके जो बड़े-बड़े परमुखनेता हुआ करते थे उनकी पत्नियां उनकी बहन यहां पर सामिल हुई थी लेकिन एक्जाम देखो अगर question थोड़ा सा जो है difficult किया जाए तो 10 लोगों ने registration कराया था लेकिन पहुंचे कितने लोग थे 6 लोग 6 बटा 10 आप इसे ऐसे याद रख सकते हो एक्जाम में पूछा जा सकता है यहां से ठीक है चलिए अब आगे कुछ और questions को हमनों discuss करेंगे यहां पर कुछ और चीजों को यहां पर देखेंगे तो देखो एक और question आपके लिए क्या है 1886 इस भी में 1886 में जो है यहां पर बिहार के दो लोग आये थे यहां से एक्जाम में question पूछा जाएगा बिहार के दो लोगों ने यहां पर participation करी थी दो लोग यहां पर बिहार के आये हुए थे पहली बार 1886 में यानि कि Congress के दूसरे अधिवेशन में बिहार के दो लोग सामिल हुए थे कब 1886 इस भी में अब देखे मुसलिम पहली बार कब यहां पर सामिल हुए जो राष्टे Congress आंदोलन में तो देखे इसका जो आंसर हो जाग मुसलिम पहले ही अधिवेशन में सामिल हो चुकी थी यानि कि भारती राष्टी Congress का पहला अधिवेशन 1885 में और यहां पर मुसलिम जो है टोटल दो लोग यहां पर आए हुए थे किलियर होगी यहां तक सारी बात है चलिए अब अगले प्रसंद की और हम लोग अगला कोशन देखे क्या है भारती राष्टी Congress 1885 के महा सचीव कौन थे देखो बड़ा ही असान सा सवाल है यह कोशन मैंने आपको बता दिया ए ओ लेकिन एक्जाम में अगर आपको थोड़ा सा परिसान करना चाहता है एक्जामेनर कोशन सेट करने वाला तो ए ओ यहां पर नहीं देखर अगर बोल दिया जाए यहां पर एलन देखो कौशन मेंना कुछ भी आपको जो है पूछ दिया जा सकता है कुछ भी यानि की देखो कुछ भी का मतब सिलेबस के अंतरगत और सिलेबस बहुत बड़ा है भारती राष्टी आंदोलन बहुत बड़ा है तो देख अगर देखें कुछ और चीजों को देखें यह कौन सा अधिकारी था तो याद रखेगा यह ICS अधिकारी था किसके बारे में बात हो रही है यह ICS ऑपिसर था और किस केडर का तो बंगाल सिविल सेवा का यह अधिकारी था इस भी भी मता दू तो 1849 ठीक है चलिए आगे ब A.O. Hume को कहा गया तो 1912 के अधिवेशन में जो है भारती राष्टे कॉंग्रेस का पिता जो है कहा गया किसे कहा गया A.O. Hume को कहा गया 1912 के अधिवेशन में लगातार 21 वरसों तक जो है A.O. Hume महा सचीब के या फिर सचीब के पाद पर रहा था और इसे हर्मिट ऑफ सिमल हर्मिट ऑफ सिमला जो है किसे कहा जाता है तो A.O. Hume को ही कहा जाता है आगे बढ़ेंगे इसे पक्षी विग्ञान भी कहा जाता है देखो मैं लिख दे रहा हूँ यहां पे थोड़ी सी दिखाता आ रहे बट पेंट पेपर पे आप आप जो है नॉट डाउन करते जाएग एकजाम में कुछ भी पूछा जा सकता याद रखिएगा पक्षी विग्ञान का जनक भी कहा जाता है इसे किसे A.O. Hume को और इसकी जीवनी किस ने लिखी बहुत गंदा हो गया अब मैं लिख देता हूँ जीवनी जो है किस व्यक्ति के द्वारा लिखी गई थी तो देखि का जो अस्थापना है ये क्यों किया गया था तो देखिए हिंदी वाले सुरक्षा कपट ठीक है या फिर इंग्लिस वाले जो है इसका पूपलर नाम यही है सेप्टी वाल के तहत जो है सेप्टी वाल के तहत पे जो है कॉंग्रेस की अस्थापना की गई थी और किस ने की तो A.O. Hume ने की थी, तो A.O. Hume से जो भी question बन सकता था, मैंने सारे questions का answer आपके सामने कर दिया, अगले सवाल के और हम लोग बढ़ेंगे, अगला सवाल देखें क्या है, निमलिखित में से किस आंदोलन के कारण भारती राष्टी कॉंग्रेस का बिभाजन हुआ, यानि कि य इसका रांदोलन हुआ कब था, यह भी एकजामें पूछा रा सकता है, तो 1907 में यह हुआ था, अब देखें, 1907 से आपने किसी चीज को याद कर लिया होगा और उसका नाम क्या है, सूरत अधिवेशन, सूरत अधिवेशन में यह नरमदल और गरमदल अलग हो गए थे, सू सूरत में डाइवर्ट कर दिया गया, वहां पर यह फाइनली हुआ, अब एकजाम में यह बार बार पूछा जाने वाला सवाल है, नरमदल और गरमदल जब अलग हो गए 1907 में, तो इस समय का कॉंग्रेस का अधिवेशन का अधिश्टा किस ने करी थी, तो डॉक्टर रास बिहरी ब already boss के द्वारा जो है इसकी अधिचता की गई थी, ब 도् Musk नहीं गोस यह सांती यानि कि नरमदल के नेता थे, यहां पर boss आ जाएगा तो गरमदल के नेता थे, तो रास ब। गोस के द्वारा यह काम किया गया था आगे बढ़िए कुछ और चीज़ों को देखिए तो 1906 में यह जो है प्रस्ताव देखो अफवा यह फैल गए थी सब जगों पे 1906 में ही अफवा फैल गए थी जो 1907 का दिविशन होगा वहां पर जो प्रस्ताव हैं कुछ प्रस्ताव पाले से पारित किये हैं वो रद कर दिया जाएगा वो क्या क्या था तो स्वराज को रद कर दिया जाएगा देखिए बहुत बड़ी बात थी स्वराज उसमें स्वादेशी का जो आंदोलन है मुमेंट है उसे रद कर दिया जाएगा देखो दो इंपोर्टेंट बातों को यहां पर रद करने की बात की जा रहे थी, तीसरा point क्या है वही आपका, तीसरा point है बहिसकार को बंद कर दिया जाएका, तो इससे भी लोग नराज हो गए थे, बहिसकार को यह अलग करना नहीं चाहा रहे थे, ठीक है, बहिसकार, और चौथा point आप लोगों के लिए मैं यहां लिख देता हूँ, चौथा point जो है वो क्या था, राष्टिय सिक्षा को लेकर जो है, यह एक्शली जो है, हम लोग बाहर के लोगों की सिक्षा के बारे में क्यों पढ़ेंगे, तो राष्टिय सिक्षा के बारे में भी जो है, इन लोगों ने आवाज को मुखर किया था, लेकिन अपबा उड़ गए कि यह सारे शेजों को रद कर दिया जाएगा, इससे लोगों में जो है थोड़ी सी जो है, क्या हो गई, गरम दल 1908 में, अगला बार जो अदिवेशन होगा आपका, वो 1908 में होगा, कहां पर इलाहाबाद में, इलाहाबाद में यह अदिवेशन होने वाला था 1908 में, और इस अदिवेशन में यहाँ पे देखो, सिर्फ और सिर्फ नरम दल के लोगों को सामिल किया गया था ठीक है और गरम दल के लोगों को यहाँ पे invitation नहीं मिला था तो इतने सारे प्रस्ण हो गए फिर से जाते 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 answer इसका पहले बता देना चाहता हूँ यह इसका answer होगा और यह 1907 Congress का अधिवेशन सूरत में हुआ था कोशन के और हम लोग बढ़ेंगे अगला कोशन देखो आपके सामने यह रहा गोपाल किर्शन गोखले ने Congress के किस अधिवेशन में अधिश्टा की थी यह सवाल है पांच में 1912 में या फिर 1916 में देखे इसका मैं answer पहले आपको बता देता हूँ 1905 इसका सही जवाब होगा 1905 आंसर कहा है option number 20 का सही जवाब है लेकिन कोशन सिर्फ यहीं से नहीं पूशे जाते हैं कोशन और भी पूशे जाते हैं गोपाल कृष्ण के गोखले के बारे में पूशा जाएगा तो याद रखेगा इनको महातमा गांधी का गुरू कहा जाता है महातमा गांधी का गुरू कहा जाता है देखे इनोंने ही किसने गोपाल कृष्ण गोखले ने महातमा गांधी को कहा कि आप एक साल की यात्रा पहले घुमने की सलादी भारत को भ्रमन करने की सलादी गोपाल कृष्ण गोखले के बारे में एक और जी के है जो कि बार-बार एक्जाम में पूछा जाता है इसकी अस्थापना गोपाल कृष्ण गोखली के द्वारा की गए थी ये भी जो है एक्जाम में पूछे जाना वाला सवाल है और कॉंग्रेस के किस अधिवेशन की तो 1905 के अधिवेशन की भी इनोंने अध्यक्षिता करी थी और ये अध्यक्षिता हुआ था ये भी एक्जाम पूछा जा सकता है कि 1905 में चलो ठीक है अध्यक्षिता गोपाल कृष्ण को खलेने करी कहा करी तो याद रखेगा बनारस में कहां पर करी है बनारस में ठीक है एक और बात 1905 में बनारस में करी और किसके विरोध में करी तो देखे बंगाल विभाजन के विरोध में याद रखेगा ये जो दिवेशन हुआ था इसमें बंगाल के विभाजन का विरोध किया गया बंगाल विभाजन का विरोध किया गया है, ये बात को आपको याद रख लिएना है, कुछ और चीजों को अम लोग देखेंगे, कुछ और कॉस्चन्स को देखेंगे अभी इसमें, जो की बहंकी है, इसमें स्वाधेसी याद रखेगा, स्वाधेसी और वहिसकार आंदोलंग को यहाँ पर सामिल किया गया है, स् सोदेशी चीजों के उपर जो है जो है जोर दिया जाएगा अब देखिए बंगाल विभाजन के बारे में हम लोगों ने बात करी अभी कि 1905 में जो है बंगाल विभाजन हुआ था अब आप से सवाल ये भी पूछा जा सकता है कि इसका विभाजन का exact date बताईया तो होगा बं कौन सा वाइसराय था एक्जाम में ये भी सवाल पूछ लिया जा सकता है आपसे तो याद रखेगा वाइसराय का नाम क्या था गरजन लौड गरजन जो है नाम था याद रखना है ये भी एक्जाम में पूछ लिया जा सकता है आपसे मैंने सारी बातने आपको यहां तक कि अध्यक्षता की है 1906 में किसने करी अध्यक्षता तो याद रखेगा इनका नाम है दादा भाई नरोजी, Option No.D का क्या होगा सही जवाब हो जाएगा दादा भाई नरोजी जी है इन्होंने 1906 में कलकता अधिवेशन की जो है अध्यक्षता की थी, क्लियर है यहाँ तक सारी ब 1886 में, 1893 में और 1906 में, तीन बार और याद रखेगा CLC कॉलकाता, लाहोर, कॉलकाता कहां कहां पर की है, तो कॉलकाता में फिर लाहोर में, और फिर कॉलकाता में या गए, CLC का कोडनेम है याद रख लिजेगा दादा भाई नरुजी को old man भी बोलाया जाता है इंडिया का, ठीक है, grand old man कहा जाता है, तो ये भी आपको याद रख लेना चाहिए यहाँ तक सारी बातां clear है दादा भाई नरुजी के बारे में को और बात याद रखेगा इन्होंने जो है poverty and un-British rule के बारे में लिखा है याद रखेगा इन्होंने जो book लिखी है poverty ये भी exam में पूछा जाता है बुक के बारे में poverty and un-British rule और याद रखेगा exam में हो बहु English नाम ही पूछ लिए जाते हैं तो English नाम को याद रखना ज़रूरी है un-British rule जो है इन्ही के द्वारा लिखी गई book या फिर उस तक थी धन करनिस्कासन के बारे में भी इन्होंने लिखा था और ये पर्थम व्यक्ति थे याद रखेगा पर्थम भारतिये व्यक्ति थे जिन्होंने बिर्टेन में चुनाब जीता था कौन दादा भाई नरो जी यहाँ तक सारी बातें कलियर है question number 7 की और हम लोग बढ़ेंगे भारतिये इतिहास की निमलिखित घटनाओं को सही अनुकरम में सजाईए तो सबसे पहले देखिए भारति राष्टिये आंदोलन या फिर भारत छोड़ो आंदोलन कब किया गया था तो देखिए भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में किया गया था इसे नोट डाउन करते हैं लोग फिर पुछा गया सूरत विभाजन अभी मैंने आपको पढ़ाया है 1907 में हुआ था बंगालवी भाजन 1905 में हुआ था करजन के समय में और राजधानी का कलकत्ता से दिल्ली अस्थांतरन 1911 में दिल्ली दर्वार के आयोजन के बाद ये किया गया था ठीक है 1912 में अब देखो अगर आप इसे एरेंच करोगे सही करा में तो सबसे पहले नमर पे कौन आएगा तीसरा पहले नमर पे आएगा फिर 1907 यानि कि दूसरा और फिर जो है आपका एक सेकेंड ये तीसरा ये चौथा दिखेगा और फिर ये आखरी में 3214 इसका जो है सही आंसर होगा 3214 ओप्सन भी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा किलियर है यहां तक सारी बाते चलिए अगले सवाल क्यों हम लोग बढ़ें और याद रखिए उससे पहले यहां पर मैंने एक चीज आपको दिखाया क्या है राजधानी का कलकत्ता से दिल्ली स्थांतरन कर दिया गया था कब क्यों किया गया था तो देखिए हर बार जब भी क्राउन बदलता था तो साही आयोजन होता था भोजभात वगेरा का जो है आयोजन किया जाता था साही आयोजन किया जाता था तो देखिए तीन बार दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था कब-कब 1877 में पहली बार दूसरी बार कब हुआ था तो 1903 में जो है इसका दूसरी बार किया गया दिली दरबार का एवजन और 1911 में तीसरी बार 1877 में वाइसराय कौन था तो नियाद रखेगा नाम इसका लिटन पहली बार में लिटन दूसरी बार में किस ने तो करजन ने किया था और आखरी बार या फिर 1911 में होडिंग डूतिये के द्वारा ये किया गया था होडिंग डूतिये के द्वारा ये जो है किया गया था होडिंग डूतिये के द्वारा जो है इसका एविजन किया गया था इसी में जो है गोसना की गई कि बंगाल कभी भाजन नहीं किया जाएगा इसे जो है रद कर दिया जाएगा कैंसल कर दिया जाएगा किलियर है आगे पढ़ेंगे निम्लिकित मैंसे निम्लिकित नेताओं मैंसे कौन कभी भी भारतिय राष्टे कॉंग्रेस से नहीं जुड़ा फाइनली नहीं जुड़ा तो देखिए वीडी साबरकर, लाला लाज पत्राय, बललभ भाय पटेल, गोबाल कृस्म गोखले तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा वीडी साबरकर देखिए आप इंटरनेट पे पढ़ते होगे कि वीडी साबरकर कायर थे, माफी, वीर थे, माफी नामा इन्होंने मांगा अंग्रेजों से तो याद रखी कॉंग्रेस का कोई नेता जेल नहीं गया था ये भी सच है कि इन्होंने माफी मांगी है, इसमें कोई दोराय नहीं है लेकिन congregus का कोई नेता जो है काले पाने की सजा पाने वाला व्यक्ति नहीं था तो ये काले पाने की सजा उनोंने पाई कई बार अंग्रेजयों से ये छूट कर भागने की उनोंने कोसिज करी जब जहाज में इनको पकड़ा गया था तो ये पानी में कूद गए थे तो विड़ी सावाकर भारतिये थे और ये जो है इनका मानना था इन्होंने मित्रमेला की भी जो है स्थापना करी थी तो ये बहुत और 1857 के क्रांती को पहली बार रिकरगनाईज करने के लिए और दशिपाय मेटरी इन्होंने ही लिखी थी विड़ी सावाकर ने तो ये एक वेक्ति थे जो कॉंगे से कभी नहीं जुड़े थे रखिए हर सिक्के का कोई ना कोई पहलू होता है विडिसा वरकत की कुछ बुरायां भी थी अच्छायां भी थी तो अच्छायों के बारे में जान लीजे फिला बुरायों के बारे में आप तो इंटरनेट पे पढ़ी सांडर्स ने तो लाला लासपत्रा के बारे में ये भी जान लीजे सेरे पंजाब इनको कहा जाता है कुछ और चीजों को याद रखना है बल्ला भाय पटेल ने इनके द्वारा जो है 1931 इस भी में करांशी कादी में से इनकी अधिश्टा में किया गया था क्या इंपोर्ट आया गया जहां पे बीच में जो है चर्का हुआ करता था चली आगे बढ़ेंगे निमलिकित में से कौन उग्र राष्टवादी ने था नहीं था उग्र का मतलब कहने का एक्स्ट्रीमिस्ट ठीक है कौन नहीं था ये जो नहीं है नॉट वाला वर्ट जो है आपको याद र और आखरी बार जो है 1906 में इन्होंने अध्यक्षता की थी किसने दादा भाई नरोजी ने यहां तक सारी बातें क्लियर हो गई चलिए अब दादा भाई नरोजी के बारे में आपने पढ़ लिया और दखिए ये जो बाल गंगाधर दिलक है इनकी मिर्तियू जो है एक इसे भी आप यादर रख सकते हो और बाल गंगा धर जो तिलक थे ये कभी भी कॉंग्रिस के अध्यक्ष नहीं बने वाली बैक्ति थे ये एक्जाम में पार भार पूछा जाता है तो फिलाल उगर नेता कौन नहीं थे तो देखिए बाल लाल पाल बाल या लाल या फिर पा किसे दी जाती है? Grand Old Man मैंने आपको पहले ही बता दिया है दादा भाई नरो जी हिनका सही आंसर होगा दादा भाई नरो जी को जो है Grand Old Man कहा जाता है अब आपको यहाँ पर मैन पूछ करके Women पूछ दिया जाए तो आप क्या करोगे? Women पूछ दिया जाए तो अरुना आसफ अली नाम रायद रखना है बहुत important सवाल है अरुना आसफ अली जो है यहाँ पे इसका सही answer हो जाएगा तो यह बहुत important सवाल है एक्जाम में पूछा जाता है grand old woman जो है अरुना आसफ अली थी यहाँ clear है देखिए एक और नाम है यहाँ पे confusion करने के लिए आपसे पूछ किया गया है यह एक्जाम में पूछा जाता है याद रखेगा यह बार-बार एक्जाम में पूछा जाने वाला सवाल है सर सेद अहमद खां तो देखिए सर सेद अहमद खां कॉंग्रेस के कभी भी जो है यह कॉंग्रेस में सामिल नहीं थी यह व्यक्ति याद रखना है आपको और यह अमीन का काम किया करते थे और अंग्रेजों के ये चम्चे थे अंग्रेजों के ये चम्चे हुआ करते थे अंग्रेजों की तरफदारी ये किया करते थे ठीक है तो इसका सही जवाब फिलाल मैंने आपको पहले ही बता दिया है Grand Old Man Option No.A का क्या होगा सही जवाब हो जाएगा चलिए अगे बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर Question No.10 भारतिये रास्टिये आंदोलन गरम पंतियों के प्रभाब में कब आया तो देखिए इसका जवाब आपको अलग-अलग किताब में अलग-अलग देखने को मिलता है लेकिन इसका जो सही जवाब हो जाएगा दोस्तों वो जाएगा Option No.A 1906 में 1906 के बाद जो है गरम दल और नरम दल के बीच में 1907 में एक्चुली Congress का दिवेशन में हुआ था लेकिन 1906 के समय ही जो है भारती राष्टी आंदोलन जो है गरम पंथियों के परभाव में आ गया क्यों हुआ बंगाल का विभाजन हो गया उधारवादियों के आलोचना की गई कि आप लोग जो है अनुने विनाई करते हूँ इस वज़े से जो है प्राथना करेंगे ना याचना करेंगे हम लोग प्रोटेस्ट वगेरा नहीं करेंगे हम लोगों को जोरत पड़ेगी तो हम लोग अंगरीजों को मारेंगे हिंसा करेंगे ये बात थी तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा अप्सन नमर 1906 में ही मुसलिम लिख का गठन किया चाता है ये भी एक्जाम में आने वाला सवाल है चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की और 1908 में छे वर्स की कारावास की सजा सवतंता संग्राम के किस उगरवादी नेता को दी गई ये सवाल आपसे पूछ दिया गया है तो देखिए बड़ा ही प्यारा सा और इजी सा सवाल है ये इसका सीधा सीधा जवाब हो जाएगा 1908 में जिस वेक्ति को 6 वर्स की कारावास हुई और उस उग्रवादी नेता को मांडले जेल भेजा गया जो कि कहाँ पर है मांडले जेल जो है आपको वर्मा में मिलेगा कहां मिलेगा वर्मा में जो कि वर्मा आज के समय में क्या है मैंनमार है यहाँ पर इनको भेज दिया गया था उस वेक्ति का नाम है बाल गंगाधर तिलक को जो है इस जेल में भेजा गया था मराठा और केसरी में देखिए ये नाम याद रखिएगा मराठा और केसरी दो पत्रिकाएं या फिर समाचार पत्र ये जो है चलाते थे और समाचार पत्र चलाने की वज़ा से याद रखिएगा मराठा जो था और अभी के समय में मेहनमार में है, वहाँ पे इनको भेज दिया गया था, तो 6 वर्स की कारावार्स 1908 में बाल गंगा धर तिलक को दी गई, 10 का क्या होगा, सही जवाब हो जाएगा, कुछ और चीज़ों को अगर आप यहां से देखोगे, तो देखें, लाला लाजपतराय विदेश चले गए थे, याद रखेगा, लाला लाजपतराय विदेश चले गए थे, कुछ समय के लिए, इसके बाद एक और बैक्ती हैं, जो क सी आर दास ने, चितरंजन दास ने लड़ा था, सी आर दास जो की सुवास चंदर बॉस के गुरू थे, उन्होंने जो है इनका केश लड़ा, और फिर इनको रहाई दिया आए गई, और फिर इनका मन जो है, यह आजादी, गुलामी, और फिर तो कोई, एक्चली यह स्प्र काने का मतलब है, अध्यात्मी गुरू बन गए थे, इनका मानना था कि, आप अपने मन के गुलाम हो, किसी की व्यक्ति के गुलाम नहीं हो, तो फिर यह जो है, स्प्रिच्वालिटी बगएरा में चले गए, और पुडुचेरी में, और विलो आसरम की रोने जो है, और विल की ओर, निमलिकित मैंसे, कौन कभी भी भारती राष्टी कॉंग्रेस का अध्यक्ष नहीं रहा है, पहले आपको मैंने एक्स्पिलनेशन में ये बात बता दी है, इसका सीधा जवाब हो जाएगा, बाल गंगाधर तिलक, और इनकी मिर्तियू के बारे में भी मैंने आपको बताया था, 1 अगस्त, 1920 को, जब भारती राष्ट जो असयोगा अंग्रण गांधी जी ने सुरूप क्या था, उसी ठीक इसी दिन इनकी मिर्तियू हो जाती है, कब 1 अगस्त, 1920 को, असयोगा अंदुलन की शुर्वातवी और इनकी मिर्तियू हो जाती है, ये याद रखना है यह स्रयोगा अंदुर्ण के कारण सभी λोगों को जेल में डाल दिया गया तो 1921 में गांदी, जवालल नेहरू, सभी लोगों को जेल में डाल दिया गया तो 1921 में हकीम आजमल खान, जो की आमधाबाद अधिवेशन हुआ था वहाँ पे ये जो है अध्यक्ष मने थे और याद रखेगा नाइडू ने एक ओर कोशन बार बार एकजा में पूछा जाता है सरुजणी नाइडू ने जो है सी आरदास का भासन पढ़ा था सी आरदास अध्यक्ष थे लेकिन ये जेल में थे इस बज़ासे इनका भासन टेर से मैं लोग डिसकस करेंगे, सौराज मेरा जन्मसित अधिकार है और इसे में लेकर ही रहूँगा, ये किस ने कहा था, ये बात जो है, फिर से एक बार आपका अनसर हो जाएगा, बाल, गंगाधर, तिलक, इनों ने ये बात हैं कही थी, इनका कहना था कि सौराज मेरा क्य जो है उसके हक को दे देना चाहिए तो भारत के संदर्म में बेटे का reference लिया गया था और पालक यानि की पिता के तौर पर अंगरेजियों का reference लिया गया था और आजादी देने की बात की गई थी ये statement भी बहुत important है बाल गंगादर तिलक नहीं ये statement दिया था इंके द्वारा दो पत्रिकाएं निकाली जाती थी माराठा जो कि इंगलिज में होता था और केशरी जो कि माराठा मेडियं में हुआ करता था ठीक है दोनों चीजों को याद रखना है और इनी दो 1908 में देखे इनको जेल पहुँचाया गया इनी दो पत्रिकाओं के वज़ा से और इनके ओपर राजद्रों का मुकदमा भी लाया गया था मांडले जेल में इनको भीजा गया था अगला सवाल भारतिये असंतोस के पिता के रुप में बाल गंगा धर तिलक को किस इसने कहा था देखिए बड़ा ही प्यारा और इंपोर्टेंट सवाल है वेलेंटाइल सीरोल कहा है और इनको मांडले जेल में डाला गया तो यह 6 साल के बाद 1914 में यह रिटर्न हुए और 6 साल की सजा इन्होंने काटी और 6 सजा काटने के बाद यह चुपचाप नहीं किसके स्थापना करी होम रूल लीक की स्थापना करी और फिर और एक और बात याद रखेगा बाल गंगा धर तिलक और एनिविसेंट दोनोंने होम रूल के स्थापना करी थी अलग अलग जगों पे होम रूल के द्वारा ही जो है नरम दल और गरम दल जो कि 1907 में कॉंग्र आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर, question number 16, भारती राष्टे कॉंग्रेस का 27 अधिवेशन की सस्थान पर हुआ, बहुत बहुत important सवाल है, देखिए, आप BPSC का एक्जाम दे रहे हो, तो बिहार से question पूछा ही जाएगा, तो देखिए, 1912 में, 1912 में आपको अधिवेशन द मुधोलकर के द्वारा जो है, इसकी, मुधोलकर के द्वारा जो है, इसकी अधिवेशन की गई थी, पहला 1912 में, 27 अधिवेशन कहां हुआ था, तो ये रहा, बांकीपूर 10 का सही जवाब हो जाएगा, लेकिन, 37 अधिवेशन भी यहीं पे हुआ था, कहां पर, गया में, य जारदास इसके अधिवेशन थे, और तिरपनवा, जो की बिहार का जो है, तीसरा था, जो की बिहार में अधिवेशन हो रहा था, कॉंग्रिस का, ये बरतमान में, जारखन में पढ़ता है, जिसका नाम है रामगड, और रामगड में जो है, करकर रिखा भी गुजरती है, तो रामगड में भी जो है, अधिवेशन हुआ था, और इसके अधिवेशन थे मौलाना, सैयद इमाम, ये भी याद रख लेना है आपको, sorry, actually, ये मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, ताकि आप चीज़ों को याद रख पाओगे, 1908 में, 1908 में, बिहार, ये जो है, बहुत- प्रांतिये कॉंग्रेस, इसकी अधिशता किसके द्वारा की गई थी, पहली बार, एक्जाम में ये पूछा जा सकता है, तो याद रखेगा, सैयद इमाम का नाम, और ये एक्जाम में पूछा जाने वाला सवाल है, इमाम, सैयद, इमाम, इजदा, राइट अनसर, फिलाल, आपसे पूछा गया है कि 27th तो 27th आपको बांकिपूर option D सही जवाब हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की और, अगला सवाल देखी क्या है, अगला सवाल आपसे पूछा गया है, British House of Commons में चुने जाने वाले दादा भाई नरोजी पर्थम भारतिये थी, जिन् इन्होंने तीन कॉंग्रेस के अलग अलग जगों की अध्यक्षता करी थी, पहला, C, Kolkata, दूसरा लाहोर, फिर कलकता, C, L, C, ये याद रख लेना है, कब-कब करी थी, फिर से मैं बता देता हूं ताकि आपका रिविजन हो जाए, 1886 में इन्होंने पहला किया था, दिवे इन्हीं के दौरा लिखा गया है, तो उन बुक को लिखते जाएगा, मैं यहां नहीं लिख रहा हूं, लेकिन आपको लिखना है, और ये पर्थम भारत ये थे, जिन्होंने चुनाब जीता है, कहां पर चाकर, इंग्लेंड में जाकर, तो इंग्लेंड में जाकर चुनाब इतने वाले पर्थम भारत ये कौन थे, इनका नाम है दादा भाई नरोजी, अब पूछा गया है, किस दल के टिकट पर इन्होंने चुनाब जीता था, तो देखिए, इसका सई जवाब हो जाएगा, उदारवाटी, यानि कि लिबरल पार्टी के टिकट पर इन्होंने चु तो याद रखिएगा, House of Commons, एक्जाम में भी सवाल पूछा जा सकता है, House of Commons के ये जो है, क्या थे, सदस्ये थे, लिबरल पार्टी के, या फिर उदारवादी पार्टी के, अगला सवाल देखिए, भारती समाज को एकत्रित करना, जनता में देश प्रहिम की भावनाओं को लिए निम्लिकित में से गनेश चतुर्थी और सिवाजी तेभार को मनाना आरम किस ने किया, याद रखेगा, पले अंग्रेजों ने जो है क्या किया, कि आप अंग्रेजों का विरोधना करो, इसके लिए इन्होंने क्या काम किया, कि कहा दिया गया कि चार से ज़्यादा ल और इसी धर्मिक आयोजन को ये मना रहे थे, लेकिन असली मकसद इनका क्या था, आजादी, ये बैठकों का आयोजन करते थे, इसी के आड में, धर्म के आड में, अच्छा काम करना अच्छी बात होती है, तो इन्होंने जो है इसका काम किया, और फिर तिलक ने जो है, यहा मनाना सुरू किया, कहाँ पर महरास्टरा में, ये याद रख लेना है आपको, और गोपाल किस्न गोखले, जो कि क्या है, मातमा गांधी के गुरू थे, ठीक है, अब आगे बढ़ेंगे, और हाँ, स्वामी द्यानन सरसुती के बारे में याद रखेगा, यही वो एक बैक्त भारती महिला नहीं लिखा है, कन्फूजन नहीं होना है, मैंने आपको पहले ही पढ़ा दिया है, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, एनिविसेंट, क्या हो जाएगा इसका सही जवाब, एनिविसेंट, चलिए, होमरील के स्थापना भी इन्होंने ही की थी, साउथ वाले छेतर में तो फिलाल इस कामसर एनिविसेंट होगा लेकिन किस अधिवेशन में सवाल पूछ दिया गया है तो देखे एक ट्रिक बदाता हूँ आमें आपको ट्रिक ले देता हूँ बड़ा ही प्यारा सा ट्रिक है तो ट्रिक याद रखना है आपको हर आठाट साल में जो है मह थी दूसरे नमर की अगर मैं बात करूँ तो 1925 में 1925 में सरोजरीन आडियो को यहां पे जो है अध्यक्षे बनाया गया था तीसरी बार जो है फिर आप यहां पे आठ साल एड करते जाओगे आठ अगर आप यहां पे एड कर दोगे तो यह क्या हो जाएगा 33 33 1933 1933 में अगली महिला अध्यक्षे बनाया गया था किलियर है यहां तक सारी बाते हैं फिलाल जो पूछा गया है आपसे सवाल देखो 1916 के लखनव अदिवेशन में गरम दल और नरम दल एक हो गए थे गरम दल और नरम दल क्या होए थे मर्ज हो गए थे और यहां पे सिर्फ लखनव अधि के निमलिकित अधिवेशनों में किस अधिवेशन की अधक्षिता विजय रागाचारे ने की थी बड़ा ही इंपोर्टेंट और प्यारा सवाल है बार बार एक्जाम में पूछा जाने वाला यह सवाल है जो कि बार बार एक्जाम में पूछा भी जाता है तो देखे इसका स बार्वा अधिवेसन भी यहीं पर किया गया था ठीक है अब देखे भागलपूर जो एक मिन्ट मैं यहां पर लिख देता हूँ परांत ही कॉंग्रेस का जो अधिवेसन है यह आपको कहां अधिवेशन किसकी अधिष्टा मातमा गांदे ने की थी तो देखे एक मात अधिवेशन वह हुआ था 1924 में बेल गाउं कहां पे हुआ था बेल गाउं अब मैं एक मिल्ट ऑप्शन था मैंने क्यों लिख दिया कोई बात नहीं खेर तो देखे यहां पर देखेगा आपको बे 1938 में सुभाष चंद्र बॉस यहां पे कॉंग्रिस की अधिष्टा करते हैं और 1949 में भी यहां पे यह अधिष्टा करते हैं लेकिन 1949 में गांदी जी के साथ इनका मतवेद हो जाता है जिस वज़े से यह इस्तिफादे देते हैं Actually हुआ क्या था? 1949 में सुभाष चंद्र बॉस अधिक्षपत के लिए खड़े हुए थे और दूसरी तरफ पट्टा भी सितारमयया को गांदी जी ने जो है सपोर्ट किया लेकिन वो छुनाब हार जाते हैं और गांदी जी पट्टा भी सितारमयया की हार को अपनी हार बतात हैं तो फिलाल इसका अधिक्षता जो है कॉंग्रेस के द्वारा जो है महातमा गांदी ने कब करी थी तो इसका सही आंसर हो जागा option number C चलिए आगे बढ़ेंगे match करना है आपको क्या करना है match करना है कि सही आंसर इसका क्या होगा तो देखे सबसे पहले यहां से आप देख गया है तो देखे सरजनी नाइड़ू ने कानपूर में 1925 में जो है कॉंग्रेस की अधि размता करी थी तो एक का क्या हो जाएगा साएगा सिका तू है इसे ओके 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 एको जो है किसे मिलाना है बी को किसे मिलाना है सी को किसे मिलाना है ओल राइट ओल राइट मैं समझ गया तो देखो इसका सही आंसर क्या होगा वो हम लोग देखने की कोसिस करेंगे तो देखिए इसका जो सही answer हो जाएगा दोस्तों मैंने क्या बताया C का कौन सा answer है C का answer है 2 ठीक है और A का answer क्या है M A answer है इसका सही answer क्या होगा तो देखिए इसका जो सही answer हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा 4 number नासिक के यह अधिश्टा की पूर्सोतम दास टंडन एक मिनट एक्षली होचपा छोड़ा इसे छोड़ देते हैं गलत पढ़ाने से अच्छा है कि इसे छोड़ दिया जाए जवालाल नेरू ने भारती राष्टी कॉंग्रेस के किस अधिवेशन की अधिक्ष्टा नहीं की है बड़ा ही अच्छा सा सवा पिता पूद्र की जोड़ी जिन्होंने जो है कॉंग्रेस की अधिक्ष्टा की है तो मोतिलाल नहरू भी है जोआलाल नहरू भी यहां पे सामिल है और सुभास चंद्र बॉस बोल रहा हूं मैं एक्षली रामगर्ण 1937 के अधिवेशन की अधिक्ष्टा की किस ने थी तो पूर्ण सुतन्तरा दिवस जो है कब मनाया जाता है तो देखिए सुभास चंद्र बॉस का नाम ले रहा हूं जवालाल नहरू ने 1926 जन्वरी को जो है इनोंने कहा कि यह जो है हम लोग सुतन्तरा दिवस के रूप में मनाएंगे कब 1929 के लाहोर अधिवेशन में इनोंने जो है रावी नदी के चटपर भारती जंडा फाराया और 26 जन्वरी को कहा कि हम लोग जो है सुतन्तरा दिवस मनाएंगे याद रखीगा 26 नमंबर को ही हम लोगों का जो है तो देखें वह भौतकी और गनित के प्रोफेसर थे बिल्कुल सही बात है यह तुछ बात है आपसे इनकरेक्ट पूछा गया है उन्होंने ब्रिटिस पार्लेमेंट का एक सदस्य निर्वाजित किया गया था बिल्कुल सही बात है अभी मैं आपको बताया था कि लिबरेल तीसरा उन्होंने एक गुजराती पत्रिका रापतार की जो है जो है शुरुवात की थी बिलकुर सही बात ये भी आप्शन सही है तीनों आप्शन करेक्ट है अगला है उन्होंने दो बार आपको बता रहा हूँ C、L、C, Kolkata, Lahore और तीसरा कोलकाता की अधिवेश अधिक्षता इन्होंने की थी पाला 86 इन्होंने की थी दूसरी बार इन्होंने 93 दूसरी बार तो देखिए सबसे कम उम्र में जो है भारती राष्टी कॉंग्रेस के जो अधिक्ष बने थे उनका नाम है अबुलकलाम अजाद। अबुलकलाम अजाद के बारे में कुछ और चीजों को जाने उससे पहले आपके मन में एक और सवाल आ रहा होगा कि कॉंग्रेस का अधिक्ष सबसे अधिक बना है तो देखिए इनका नाम है जवाहार लाल नहरू सबसे ज़्यादा जो है जवाहार लाल नहरू जो है यहाँ पर अध्यक्ष बने हैं याद रखिएगा इस बात को जवालन नहरू इसका आंसर है लेकिन सबसे कम उम्र की बात यहां पर की गई है तो आंसर आपका होगा अबुलकलाम आजाद अब आपके मन में एक स्वता जो है जो है एजुकेशन मिनिस्टर भी थे इसका भी दिमाग में आपको याद रखना है यहां से भी प्रसन पूछे जाते हैं यानि कि पहले जो है फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर कौन थे अबुलकलाम आजाद दो तिन प्रसन हो गए कुछ और प्रसनों को अगर हम लोग देख महात्मा गांधी के कहने पे महांदास करमचन गांधी के कहने पे जो है इसकी जो है आयोजन की गई थी इसका आयोजन जो है महात्मा गांधी के कहने पे किया गया था ठीक है अब देखिए एक और प्रसन बनता है बिहार या फिर जहारखन से रेलेटेड एक्शली उसमें ब रामगड़ वही एक जिला है जहां से करक रेखा भी होकर गुजरती है करक रेखा तो इसे भी आपको अपने निमाग में रखना है बहुत सारे प्रसनों को हम लोगों ने देखा और सबसे लंबी अबधी तक कॉंग्रेस के अध्यक्ष पद पर कौन बने हुए थे तो देखि ये अगले कोशन के और हम लोग बढ़ेंगे अगले कोशन के और बढ़ें उससे पखले में आप लोगों से 3 प्रसन कोंचना चाहूंगा नीचे आप लोग 1 और 2 और 3 इसका आंसर लिखो गे साथ में नीचे आप अपना एड्रेस लिखोगे जहां से इस वीडियो को देख रहे हो सपोस कर लो आप पटना से देख रहे हो तो आप पटना नीचे कमेंट कर दोगे पाला प्रसन है गरम दल और नरम दल यानि कि एक्स्ट्रमिस्ट और जो पॉलाइट लोग थे उनके बीच जो है विभाजन हो गया दोनों के बीच में सम्मंद खराप हो गया आपको बताना है वो किस अधिवेशन में हुआ था और येर का भी नाम आपको वेंसन करना है अगले प्रसन क्यों हम लोग बढ़ेंगे अगला प्रसन देखिए ये है गांदी जी भारत कब लोटे थे बड़ा ही प्यारा सा प्रसन है और उसी दिन हम लोग जो परवासी दिवस है वो भी हम लोग सेलिब्रेट करते हैं तो आप डेट भी लिख दोगे तीसरा प्रसन देखिए बहुत ही आसान सा प्रसन आप लोगों के लिए मैं पूछने वाला हूँ आपको ये बताना है सवराज पार्टी की अस्थापना किसके द्वारा की गई थी सारे प्रसनों को आपने देख लिया चलिए अगले प्रसन की और हम लोग बढ़ते हैं नेक्ट कोशन निमलिकित में से कॉंग्रेस के किस अधिवेशन तक गांदी जी की आत्म कथा लिखी गई थी ठीक है एक कोशन मैंने स्कीप कर दिया ये कोशन को भी हम लोगोंने डिसकस नहीं किया था 1931 में कॉंग्रेस का जो अधिवेशन है वो कहां पे हुआ था काराची में हुआ ठीक है अब यहां पे मूल अधिकारों के प्रस्ताब का प्रारूप किस ने बनाया था तो देखिए प्रसन सबसे पहले ये बनेगा करांची अधिवेशन की अध्यक्षता किस ने करी तो नाम याद रख लेना है सरदार बल्लब भाई पटेल जो की option number 3 में है लेकिन प्रस्न आपसे ये नहीं पूछा गया है question यहाँ पे कुछ और पूछ लिया गया है आप जैसे ही देखोगे 1931 और करांची का अधिवेशन आपके मन में लगएगा चलो option D लगाएंगे और आगे बढ़ेंगे यहीं पे आपसे गलती हो साएगी पूछा गया है कि मूल अधिकारों का प्रस्ताव किसने बनाया था तो याद रखेगा जवाहर लाल नहरू के द्वारा जो है मूल अधिकारों का प्रस्ताव रखा गया था यहीं पर कहां पर करांची अधिवेशन में तो answer आपका क्या हो जाएगा option number B यहाँ पे correct answer होगा B को आपको लगाना था ना कि D को B आपका क्या होगा correct answer होगा ठीक है यहाँ तक सारी बातने जो है चर्का था तिरंगा के बीचो बीच में भी जो आपको चक्र दिख रहा है वहाँ पे उसमें क्या था चर्का था तो यह पहली बार इसलिए जो है इससे मैं पहली बार बोल रहा हूं चर्का यहाँ पे था अगर मैं पूछ हूँ आप से कि जो सबसे पहली बार जो है जंडा कब फ़र आये गया तो 1917 में सबसे पहली बार जो है जंडा फ़र आये गया 1917 में ठीक है उसके बाद जो है 1929 में और फिर 1931 में जंडा फ़र आये गया 1929 में कहां जंडा फ़र आये गया था कहाँ पर लहोर में ठीक है यहाँ तक सारी बाता है क्लिएर हो गई चलिए मैं थोड़ा सा पैन के साइज को छोटा कर लेता हूं तक कि आपको चीजें अच्छे से दिखाए पड़े ठीक है इसका आंसर आप क्या लगाओगे इसका आंसर आप लगाओगे करांची अधिवेशन का मूल प्रस्थाव जो है आप्शन भी पंडित जोहालनेर्यू के द्वारा तयार किया गया था अब देखिए एक नाम है डॉक्टर M. A. अनसारी इस वेक्ति के बारे में थोड़ी बहुत आपको जांकारी होनी चाहिए तो देखिए M. A. अनसारी जोह है मदरास अधिवेशन की अधिख्षिता करते हैं और इसी अधिवेशन में याद रकेगा साइमन गो बैक तो आपने ये जो है बहुत बार TV वगयरा में भी देख रखा होगा साइमन गो बैक का नारा आपको मदरास अधिवेशन अगले प्रसंद के और हम लोग बढ़ेंगे, question number 28, क्या है सवाल, नेम लिकित मैं से, Congress के किस अधिवेशन तक, गांधी जी के आत्मकथा को लिखा गया था, तो देखिए, किस अधिवेशन में जो है, सबसे पहले, यह जो किताब इनके द्वारा लिखी गई थी, उस किताब क अनाम क्या है, इस किताब का नाम है, My Experimental With Truth, यह तो मैंने इंग्रिश में प्राद दिया, हिंदी में इसे बोलेंगे, सत्ति के साथ मेरे अनुप्रियोग, सत्ति के साथ मेरे अनुप्रियोग, ठीक है, यह गांधी जी के द्वारा किताब लिखी गई थी, मेरे अनुप्रिय 2020 तक गांधी जी ने अपने जीवन काल को इस बुक में लिखा है, यह तो बात होगे clear, अब देखिए एक यहाँ पर बुक के बारे में बात की गई थी, तो गांधी जी के द्वारा और कौन-कौन किताबें लिखे गई तो देखिए इनके द्वारा किताबें लिखे गई थ किताब थी, हिंद सराज इन्ही के द्वारा लिखे गई किताब थी, यह बार-बार एक्जामे से पूछे जाता है इन्हों ने ही लिखी थी, सप्त महापत्र भी इन्होंने लिखे थी, इंडिया-ओप- grant भी इन्ही के द्वारा लीके खी थी, चलिए और गांधी जी के द् इंडियन नटाल कॉंग्रेस की जो अस्थापना है ये 1894 में की गई थी ये भी याद रखेगा एक्जाम में बार-बार ये सवाल पूछे जाते हैं ठीक है अब देखिए गांदी जी के द्वारा सत्यागरह का पहला प्रियोग कहां पे किया गया था ये भी एक्जाम में कोश सत्यागरह करना इन्होंने जो है शुरू कर दिया था ठीक है यहां तक सारी बातें क्लियर है अब देखिए एक और सवाल साथ अपरिका में ही पूछा जाएगा क्या पूछा जाएगा कि गांदी जी ने वहाँ पे कौन सा आस्रम की जो है अस्थापना करी थी तो देखिए 1915 में ठीक है चलिए आगे देखिए 1917 में सावरमती आसरम वर्दा आसरम और अनासक्ती आसरम यूके में किया था 1925 में ठीक है चलिए अगले सवाल क्यों लोग बढ़ेंगे अगला सवाल देखिए आपके सामने क्या है भारती रास्टे कॉंग्रेस के दूसरे मुसली मद्य अध्यक्ष कौन थे पहले मुसली मद्यक्ष का नाम क्या था तो बदरुदिन तैयब जी आंसर डी होगा लेकिन आपसे यह नहीं पूछा गया है पहले के बारे में नहीं दूसरे के बारे में पूछा गया है तो देखिए दूसरा क्या होगा वो जानना जरूरी है दूसरा आपका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C यानि कि रहमतुल्लाई मुहमद सियानी इसका सही जवाब है और बदुरुदिन तैयब जी मैंने आपको बताया कि ये पहली बार बने थे बदुरुदिन तैयब जी कब बने थे 1887 में यानि कि कॉंग्रेस के तीसरे अधिवेशन में अध्यक्ष बनाये गए थे कहाँ पर मदरास में जगाता भी नाम याद रखना है मदरास में ये important questions है ठीक है और 1896 में पहली बार बंदे मातरम गया गया 1896 में सबसे पहली बार बंदे मातरम जो है गया गया अब देखो ये 1896 में ने कहा क्यों कहा क्योंकि यहीं पे रामुतुल्ला मुहमद स्यानी जो है अध्यक्ष बने थे ठीक है और इसी अधिवेशन में धनके बहिर गमन और निशकासन का परस्ताव पारित किया गया था इतने प्रसन हो गए चलिए अगले सवाल के और मलोग बढ़ेंगे भारतिय नेशनल कॉंग्रेस के गठन के समय निमलिकित में से कौन सा कथन या फिर बहुत सारे कथन सही है यह आपको बताना है देखिए बोला गया है इंडियन नेशनल कॉंग्रेस का परते हूं अध्यक्ष डबलू सी बेनर्जी थे बिल्कुल सही है दोनों आप्शन क्या है एपसलूट करेक्ट है that means we have to go with the answer number C C में जो है दोनों के बारे में बताए गया बोथ A and B या फिर 1 and 2 दोनों क्या है सही है C के साथ आपको आगे बढ़ना था यहां तक आपने सारी बाते हैं समझ ली अब देखो Congress के बारे में बात की जा रही है तो देखिए पहले इसका नाम भारतिये National Congress नहीं हुआ करता था भारतिये रास्ट्रिये संग याद रखना है इसका नाम क्या हुआ करता था भारतिये रास्ट्रिये संग इसका नाम यह हुआ करता था ठीक है बाद में दाता भाई नरोजी के कहने पे इस नाम को जो है क्या कर दिया गया बदल दिया गया चैंज कर दिया गया ठीक है और बहुत सारे लोगों का मानना था कि सुरक्षा कपट या नीकी सैप्टी वाल के ताथ जो है इसका गठन किया गया किसका कॉंग्रेस का सैप्टी वाल के बारे में जो है किसने बात करी है सैप्टी वाल के बारे में सैप्टी वाल के बारे में बात करी है लाला लाजपत राए ने याद रखिएगा ना लाला लाजपत त्राइ के द्वारा जो है ये थियोरी दी गए थी कि सेप्टी वाल के ताद जो है कॉंग्रेस का गठन किया गया है और एक और प्यारा सा सवाल है कॉंग्रेस के बारे में कि भारती राष्टी कॉंग्रेस के पर्थम अधिवेशन में किस व्यक्ति ने भाग नहीं लिया था नहीं पूछा जा रहा है तो देखिए पर्थम व्यक्ति कौन थे सुरेंदर नाथ बनर जी सुरेंदर नाथ बनर जी जो है ये पहले बार जब कॉंग्रेस का दिवेशन हो रहा था तो इसमें ये पाटिसिपेट नहीं कर पाए क्यों कि ये इंडियर असोसीशन इनकी खुद क बारती राष्टे कॉंग्रेस ने निम्लिकित में से किस अधिवेशन में निकासी के सिध्धान्त को आपचारिक रूप से सुविकार कर लिया है मैंने अभी ये प्रसन बताया था यहां से देखो कोई भी आपसन आपको नहीं दिखेगा मैंने आपको क्या बताया ये कब आपको आपको आगे बढ़ना होगा यानि कि नन अफ दीज या फिर इन मैं से कोई नहीं इसका सही आउनसर होगा अगले सवाल के ओर हम लोग बढ़ते हैं अगला सवाल देखे क्या है भारती राष्टी कॉंग्रेस के पर्थम निरवाजित यूरोपिय अध्यक्ष याने क कोई European व्यक्ति था जो कि भारती राष्टे कॉंग्रेस का अध्यक्ष बना था उस व्यक्ति का नाम क्या था तो देखिए इस व्यक्ति का नाम था जॉर्ज यूले option B आपका क्या होगा correct हो जाएगा कुछ और चीजें जानने की ज़रुत है देखिए इलहाबाद में 1888 में 1888 में देखिए question बनता है exam में ये बार बार पूशा जाता है इसलिए जो है इसको याद रखना है इलहाबाद में जब 1888 का जो है दिवेशन होने वाला था तो अंग्रेज जो है बहुत गुस्य हो गए गुस्य में आ गए और उन्होंने कहा कि Congress को बैठ लक्षमेश्वर सिंग दरभंगा महराज आप सोट मनी देता हूँ यहाँ पे इनका नाम क्या था लक्षमेश्वर सिंग इन्होंने कहा कि मैं आपको जमीन दूंगा लक्षमेश्वर सिंग ने क्या किया लाहोर कॉंसिल को खरीद कर Congress को दे दिया वोला कि आप लोग यहाँ तक कर लो तो यह बहुत बड़ी बात थी उसमें और जो दूसरे यूरोपिया अध्यक्ष बने थे यह तो मैंने पहला बता दिया आपको जोर्ज यूले और दूसरे जो वैक्ती थे उनका नाम था विलियम बेडरबर्ग यह सेकेंड नमर पे थे याद रखेगा सेकेंड य इवलोपियान कॉंगरेस के अध्यक्ष बने थे ठीक है और इनोंने जो है डेखो यह बिलियम बेडरबर्ग है इनोंने जो है ए-ओ-i-um जो कॉंगरेस के पहले सचिप थे जिनके द्वारा यूलेस के स्थापना की गई थी ए-e-o-hume की इनकी जीवनी जो है बिलियम बेड है याद रखीगा चलिए अगले सवाल के रोम लोग बढ़ेंगे कुशन नमर 33 भारती राष्टी कॉंग्रेस के दूतिय सम्मेलेंड में कितने मुसलिम परतिनिवियों ने भाग लिया था तो याद रखेगा यहां पे पूछा गया है दूतिय सम्मेलेंड में तो याद रखन कि बिहार से कितने लोगों ने participation करी थी आपका अंसर होगा आरिभट का सबसे प्यारा अविस्कार यानि कि जीरू क्या लगाओगे आप जीरू पहले दिवेशन में कोई भी सामिल नहीं हो था लेकिन 1886 में दो लोग ने यहां पर participation करी थी 1886 में बिहार की बात कर रहा हूं म याद रखेगा बिहार से दो लोगों ने participation करी थी लेकिन अगर आपसे सवाल पुछा जा कि जो पहला अधिवेशन हुआ था 1885 में उसमें जो है 1885 में दो मुस्लिम लोग यहां पर सामिल हुए थी दो मुस्लिम यहां पर यह लिख लेना आप ताकि आपको चीजे याद रह मेमोरी में ठीक से रहे चलिए अगले सवाल के और हम लोग बढ़ेंगे भारती राष्टी कॉंग्रेस की अस्थापना के समय भारत का वाइसराय कौन था बड़ा ही important सवाल बार बार यह सवाल repeated है तो देखें Lord Durfin और यह डफरिन जो था बड़ा ही बदमासा व्यक्ति था भ अपसर नमरे में इस लेटन के बारे में थोड़ी बहुत आपको जानकारी होनी चाहिए देखें वर्ना कुलर प्रेस एक्ट इसके अंतरगत जो है इंगलिस भासा को छोड़कर अगर कोई magazine या फिर newspaper आप निकाल रहे हो तो वर्ना कुलर प्रेस एक्ट के तहत जो है सारे newspaper क जो रिजनल लेंग्वेज है बंगाली हो गया उर्दू हो गया फार्सी हो गया इन सारे newspaper पर रोक लगा दी गई थी क्यों क्योंकि अंग्रेज को भासा समझ में नहीं आता था और वो censorship नहीं कर पा रहे थे इस बज़ए से जो है लॉड लीटर ने कहा कि आज से सारे जो इन इंडियन जो सर्विस कॉंसिल थी इसकी या फिर आप इसे आज के बोल चाल के भासा में UPSC या फिर IS बोलती हो इसके लिए जो participation की उमर जिमा थी 21 से घटा कर कितने कर दी 19 कर दी तो इसने कुछ अच्छे काम भी किये है देखो मेरा काम है आपको बिल्कुल सही और सटिक ज जो है पारिद किया था ठीक है और बंगाल विभाजन का भी काम इसी ने किया था बंगाल विभाजन जो कि कब हुआ था आपको पता होना चाहिए उनिस्वाव कितने में निचे कॉमेंट करके आप लोग बताईए ठीक है और एक और नाम है लूड मिन्टो इसके बारे में जानलीज ये इसने क्या कार्णमा किया तो इसने प्रिथक नीरवाचन के बारे में बात किया separate electrode के बारे में बात किया था यानि कि अलग-अलग electrode के बारे में चलिए, अगले सवाल के रोंग बढ़ेंगे question number next निमलिकीत मैंसे और देखें पूने में पहले कंग्रेस का का अधिवेशन नहीं होने वारा था यह उन्हें वारा पूने में, लेकिन पूने में आ गई पlezett लेग और प्लेग की बजय से तो सुरेंदरनास बनरजी हो जाएगा, लेकिन कुछ नाम है, जो की बहुत important है, उनमें से जो है केटी, देखो मैं नाम बता देता हूँ, ये नाम आपने कभी सुने नहीं होगी, इसलिए जो है एक्जाम में ये question पूछी चाते हैं, केटी तेलंग, ये जो है उपस्तित थे, ये भी एक्जाम में पूछा जा सकता है, डादा भाई नरोजी, ये भी उपस्तित थे, इनके बारे में तो खेर आप जानते हो, इनहीं के सुझाव की वज़ा से जो है कॉंग्रेस का नाम भारती राष्टी कॉंग्रेस पड़ा था, पले भारती राष्टी संग इसका नाम हुआ करता था, ठीक है, सुबर्मन्यम अयर, ये भी यह नाम याद रखना, सुबर्मन्यम अयर, ये भी यहाँ पे उपस्तित थे, ठीक है, और दिंसा एडवली वाचा, ये भी यहाँ पे उपस्तित थे, अब देखे, कुछ और जानकारी आपको सुबर्मन्यम के अलाबा, सुरेंदराद बंदर जी के बारे में दे देते हैं 1886 में जो है इंडियन असोसियेशन जिसके अस्थापना इन्होंने करी थी गांदी जी के कहाने पे इन्होंने इसको मर्ज कर दिया क्या कर दिया मर्ज, मर्ज का मतलब होता है मिला देना मर्ज कर दिया किसके साथ इंडियन नेशनल कॉंग्रेस के साथ इन्होंने जो है दोनों को क्या कर दिया मर्जर कर दिया चीक है चलिए अगले सवाल के और अमलोग बढ़ेंगे next question किसने कॉंग्रेस को दूर दर्सी अलप संख्यक जनता का परते निदित बताते हुए उसका उपहास उड़ाया मजाक उड़ाया यह सवाल आप से पूछा गया है तो देखे लॉड डफरी इसी के समय में देखे हुआ क्या अठासव पचासी में कॉंग्रेस के स्थापना हुई और इसी ने कहा कि तुम लोग अलप संख्यक का क्या ही परते निदित करोगे और इसने मजाक उड़ाया ठीक है तो देखे सबसे पछले कॉंग्रेस के स्थापना 1885 में हुई क्यों हुई थियोरी जो है दिये जाती है इसके बारे में थियोरी ऑफ सेप्टी वाल मैंने आपको पहले भी बताया सेप्टी वाल यानि की सुरक्षा कपट के सिध्धान पर इसकी अस्थापना की जाती है ठीक है अग देखे आठारासो च्यासी में हुआ क्या यह जान लोग पहले पचासी में कॉंग्रेस का हम लोगों की गुलाम है लेकिन कॉंग्रेस ने जो है अठारासो स्थासी में अब जो है यह लॉटग डफरिड जो है उखड गया यानि की कॉंग्रेस से क्या हो गया नराज होने लगा और इसने कहा कि अब तुम लोगों को हम जमीन भी नहीं देंगे तुम लोग अदिवेशन कैसे करो के खुद से इंतिजाम करो देखो एक साल पले तक ये गार्डन पाटी दे रहा था लोगों को और एक साल बात जो है अपना मन बदल लिया रंग बदल लिया गिरगीट की तरह ये बदल गया और कहा कि मैं जमीन नहीं दूँगा तब देखे दरभंगा के महराज जिनका नाम मैंने आपको अभी तुरत पीछे वाले कोशन में बताया था दरभंगा के महराज जिनका नाम क्या था आप लोग नीचे कॉमेंट करके बताएगा मैंने आपको पहले भी बता दिया है अब आपकी बारी है आप नीचे कॉमेंट करके बताओ उस महराज का नाम क्या था जिन्होंने जो है जमीन खरित के कॉंग्रेस को दिया कि आप लोग यहां पर क्या करो अपना काम कर लो अब देखे चौम यह जो नाम है लौड चेम्सपोर्ट और चेम्सपोर्ट मोंटेग्य सुधार के बारे में आपने सुनाओगा इन्होंने जो है डूड ये जो दूड शासन सी दांत है इन्ही के दौरा दिया गया था याद रखेगा दूई सासन ठीक है? डूअल जो ओनर्सीफ है इरोने ही सुरुवात की थी इसकी तो इसके बारे में भी जानकरी आपके पास होनी चाहिए अब देखें बात करते हैं लाठी कलब की लाठी कलब के स्थापना किसके दौरा की गई थी बाल गंगा धर तिलक के बारे में आपने सुना होगा इनहीं के दौरा जो है लाठी कलब की अस्थापना की गई थी लाठी कलब के स्थापना बाल गंगा धर तिलक के दौरा की गई पहला पत्रिका का नाम क्या था? माराठा और ये इंगलिस में हुआ करता था और दूसरी जो पत्रिका थी जिसका नाम केसरी था ये माराठा लेंग्वेज में चपता था basic information और ये 6 साल की जो जेल इनको हुई थी वो कौन से साल में हुई थी? 1908 से लेकर के जो की बर्मा में है, अब लोगे बर्मा तो कहीं है ही नहीं आज के टाइम में, तो देखिए मैनमार जो है, अभी कर्रेंटली में मैनमार आपको देखेगा, वही उसमें बर्मा के नाम से फेमश था, तो बर्मा के जेल में इनको जो है भेजा गया, जहां पे इनोंने गीता र इनके मिर्थ्यू के दिन ही ऐस आयोग आंदोलन की सुरुआत कर दी जाती है, किलियर है यहां तक, कुछ और जानकारी हम लोग ले लेते हैं, गांधी जी के बारे में जा नेंगे, उससे पहले बाल गय धर तिलक के बारे में डिस्काश कर रहे हैं हम लोग, क्या पूल अगया इसे 1920 की बात की जा रही है सोचो एक कड़ोर रुपए बहुत होते थे और इसे एक साल में जमा करेंगे लेकिन देखो ये बोलते ना आजादी की मतवाले छे महीने में ये सारा पैसा जमा हो गया और एक कड़ोर कॉंगरेस का सदर से भी बनाने की जो है बात यहां पे हुई ठीक है यहां तक सारी बातें क्लियर है चलिए आगे बढ़ते हैं उससे पहले एक और जानकारी आपको दे देते हैं बालगे अधर तिलक के बारे में देखे इन्होंने क्या किया अंग्रेज बहुत चालाग थे उनको लगता था कि भारती एक जूट हो जाएंगे तो क्या क किया किया सिवाजी की जैनती को मनाना शुरू कर दिया और गनपति बपा मोरिया आपको दिखता होगा महारास्टा में अभी बहुत फेमस है मुंबई में तो गनेश महसब की शुरूआत इन्हीं के द्वारा की गई थी और वहां पर ये पूजा भी करते थे और अंदर से जो है आंदोलन के कामों को भी जो है सक्रिय रूप से चलाते थी तो बहुत बड़ी बात थी ये तो फिलाल लाठी कलब के स्थापना बाल गंगा धरतिलक के द्वारा की गई बाल गंगा धरतिलक के बारे में एक और जानकारी देखो मैं एक कोशन पढ़ाऊंगा लेकिन आ इन्हों नहीं नरम दल और गरम दल को एक जूट किया था ठीक है चलिए काफी हो गया अब अगले सवाल के और में लोग बढ़ेंगे अगला सवाल देखिए क्या है आपके सामने भारतिय राश्टी कॉंग्रेस की ब्रिटिस इंडिया कमीटी कब अस्थापना इसकी जो है क की थी याद रखिएगा मैं बार-बार इसलिए आपको बताता हूं ताकि आपको जो है रिवीजन हो जाए याद आप कर सको ठीक है अगले सवाल के अरों लोग बढ़ेंगे कॉंग्रेस के मन से भारति राश्टी है कॉंग्रेस के किस अधिवेशन में पर्थम बाहर की थी सबसे पहले ये सब्द बोला था और दयानन सरस्वति के बारे में आपको जानना की जरूरत है अभी जो डियावी स्कूल बगएर आपको दिखता होगा न आडिसमास के अंतरगत इनी की देन है जो डियावी की सुरुवात हुई थी और दयानन सरस्वति नहीं पत्ता दिवेसन 1906 में बोला गया था ठीक मंगाल विभाजन के बाद ठीक है और वहाँ पे क्या 4 नए नए परस्ताब लाए गए थे चार नए प्रस्ताब क्या-क्या लाया गए थे 1906 में सौधेसी आंदोलन के बारे में बात की गई यहां पर ठीक है क्या गया था सौधेसी जो है आंदोलन की बात की गई थी यहां पर दूसरे नमर पर देखे क्या और बात की गई थी बहिसकार करेंगे हम लोग किसका बेटिसर्स का कपड़े जलाएंगे कपड़े की होली जलाएंगे होली में हम लोग होली का दन करते हैं तो उसमें हम लोग जो है अंग्रेजों के द्वारा जो कपड़े लाये जाते थे भारत में उसे जलाते थे अगला प्रसन है स्वराज की बात कर रहे थे हम लोग यानि कि हम लोग अपने देश में खुद का राज करेंगे कोई अंग्रेज हम लोगों के उपर राज नहीं करेगा और आखरी जो प्रस्ताव था National Education यानि कि इंडिया को उसके According Education दी जाए ना कि अंग्रेज जो चाहे वो यहाँ पर दे अब देखिए हुआ क्या था 1906 के बारे मैंने आपको बताए कि कलकत्ता अदिवेशन में यह सारा काम हुआ 1907 में देखिए क्या हुआ सूरत अदिवेशन में अफवा उड़ गई रूमर उड़ गया कि यह जो चार प्रस्ताव पारित किये गए हैं इसको अमल में नहीं लाने वाली है कॉंग्रेज इससे जो है क्या हुआ भगदर मच गई और जो पीछे बैठे वे थी उनको उन तक यह बात पहुँची और वहां से चपल फिका गया चपल फिका गया कॉंग्रेस के अधिवेशन में जहां पर बड़े इंटिलेक्शुल लोग बैठे हुए थे पीछे से चपल फिका गया और फिरोज सा महता के उपर जाकर यह चपल लगा और फिर कॉंग्रेस दो फाड़ में अलग अलग हो गई गरम दल और नरम दल उसके पाद 1908 में अगला दिवेशन होता है जहां पर यह जो गरम दल के लोग थे जिन्होंने चपल चलाया था फिरोज सा महता पर उन लोगों को सामिल नहीं किया अपने अधिवेशन में अगले दिवेशन में ठीक है चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की और अब यहां प पी से हो गया प्रेयर यानि की क्या करो प्राथना करो अंग्रेजों के सामने गिडगड़ा हो ठीक है दूसरा क्या था दूसरा था यह पिटिसन डालते थे कि हम लोग को यह मिलना चाहिए और तीसरा क्या था एक मैंने आपको क्या बताया प्रेयर करना फिर क्या था यह पि कुछ आगे नरम दल का नेता नहीं है तो देखे गोपाल कृस्ण गोकले जो कि गांधी जी के गुरू थे ये तो अबिसली बात है कि ये नरम दल के होंगे बदरुदिन तयब जी ये भी नरम दल के नेता थे सुरेंदरनात बनर जी जिन्होंने इंडियन असोशेशन के स्थापना करी ये भी नरम दल के थे लेकिन अरविंदो घोस ये गरम दल के नेता थे लाल बाल यानि कि लाला लाशपत राय पाल मतलब की विपीन चंदर पाल औ यानि कि बाल गंगा धरते लेक इनको नाम से फैमस आईए और इसमें घोस भी एड़ कर लीजेगा ये सारे लोग क्या थे ये बहुत एक्स्ट्रिमिस्ट लोग थे ये हिंसा करते थे अंग्रेजों को मारने मारने पर उतारू हो जाते थी तो ये क्या थे गरम दल के नेदा थ करते हैं यानि कि ये जो है बोलते हैं कि ये मो माया है जीवन और फिर बाद में जाकर ये पुड़ुचेरी में या फिर पांड़ुचेरी में जाकर अरविंदो आस्रम का अस्थापना करते हैं और सारा जीवन वहीं पर बैतीत कर देते हैं ठीक है चली आगे बढ़ेंगे सवाल की और अगला सवाल देखिए क्या है आपके सामने किसने भारती राष्टे कॉंग्रेस पर प्राथना याचना और विरोध की जो है राजनती करने का आरोप लगाया या कि तुम लोग भिखारीयों की तरह क्या काम कर रहे हो हम लोगों का हक है आजादी आजादी हम बाल गंगाधर तिलक ने कहा था और इन्होंने को और बातें कही थी कि कॉंग्रेस जो है यह क्या है मेढक की तरह बरसाती मेढक की तरह जो है तीन दिन टैटर आती है यह इन्होंने कहा था बहुत पड़ा यह जो है स्टेटमेंट था किसके दौरा बाल गंगाधर तिलक के दोरा ठीक है और मैंने आपको लिटन के बारे में भी बताया था खैर अभी लिटन के बारे में चछ्चान गरेंगे आगे करेंगे पत्रकार के करते बेका निर्बहन करते वए जेल जाने वाला पर्थम भारतिये कौन था या याने कि वो कौन में 6 साल के लिए इनको जेल में डाल दिया गया ठीक है पहली बार जेल में डाला गया जनलिजम में उने बाते करे थी जिसके बज़से इनको जेल में डाल दिया गया ठीक है और ये काम किस ने किया था देखो ये काम किया था लेटन ने लेटन के कारण ही इनको जेल हुई थी और बरनाकुलर एक्ट जो है, बरनाकुलर एक्ट जो है, 1887 में लगाया गया था, 1877 बे, ठीक है, नीजपेपर पर बेन लगा दिया गया, और इस बरनाकुलर प्रेस एक्ट को खतम किसने किया तो याद रखेगा उसबेक्ति का नाम Lord Rippon, Lord Rippon ने कहा कि, इंडियन लेंग्व इने का कि सिर्फ English में है नियुस्पेपर चपेगा, यह बंगाली में नियुस्पेपर निकाल दे थे, रातो रात इन्होंने जो है इंग्लिस में नियुस्पेपर चापना सुरू कर दिया, और ऐसी एक मात्र इंडियन ये प्रेस थी जिसका पत्रिका बंद नहीं हुआ वरना कुलर प्रेस सेक्ट के कारण जो है इनकी पत्रिका बेन नहीं हुई और इन्होंने रातो रात ये बदल दिया अब AVP या इनकी आनंद बजार पत्रिका का संपादन या फिर इसका देख रहे कौन करते थे सिसीर कुमार घोस नाम याद रखेगा सिसीर कुमार घोस के दोरा ये काम किया जाता था ठीक है चलिए अगले सवाल के और हम लोग बढ़ेंगे नेक्ट कोशन देखिया आपके सामने ये रहा भारती राष्टी कॉंग्रेस का अंतिम अधिवेशन जिसमें बाल गंगा धर तिलक ने भाग लिया था वो कौन सा अधिवेशन था तो देखे ये अधिवेशन था आपसन नमर डी आपको आंसर देखे दिख जाना चाहिए क्योंकि एक अगस्त 1920 को इनकी मृत्य हो जाती है किनकी मृत्य हो जाती है बाल गंगा नाधर तिलक की तो ठीक 1919 में ये अमरेशर का अधिवेशन में क्या करते हैं पाटिसिपेट करते हैं ठीक है और एक अगस्त 1920 को ही कांधी जी के दोरा असयोगा अंदोलन की सुरुवात की जाती है ठीक है और अमृतिलाल नहरू जो की जवालाल नहरू के कै engh USD के क्या थे पिता जी थे इनी की अधिष्टा में ये अमृतिलाल नहरू की अधिष्टा में ये काम हो रहाथा चलिए अगले सवाल के और बढ़ेंगे टाइम वेस्ट नहीं करेंगे 1921 में आमदाबाद अधिवेशन में निमलिकित नेताओं मैं से किसने संपूर्ण सौराज को कॉंग्रेस का लक्ष मानने का परस्ताब रखा ठीक है ये व्यक्ति का नाम क्या था हसरत मोहानी कहा है अप्सन भी में भी आपका सहीया जवाब हुसाएगा 1921 में आमदाबाद में अधिवेशन हुआ था अध्यक्ष कौन चुने गए थे चितरंदन दास चुने गए थे लेकिन उनको जेल हो गई असरयोग आंदोलन के कारण जो है चितरंदन दास को जेल हो गई और जेल में से उनके भासन को सरोजनी नाइडू ने ये व्यक्ति सरोजनी नाइडू ने जो है इनके भासन को पढ़ा सरोजनी नाइडू से याद आया 1917 में ये पर्थम भारती ये महिला थी जो कॉंग्रेस की अध्यक्ष बनी थी स्वरी सत्रा नहीं 1925 में 1917 में तो एनी विसेंट यहाँ पर क्या बनी थी अध्यक्ष बनी थी 1925 में कहाँ पर कानपूर में अध्यक्षता हुए थी जिसकी अध्यक्षता सरोजनी नाइडू के द्वारा की गए थी 1917 में कोलकाता में कहाँ पर कोलकाता में जो है इन्होंने अध्यक्षता की और तीसरी महिला ठीक आठ साल 1917 में आठ जोड़ेगे तो 25 में आठ जोड़ेगे तो कितना हो जाएगा 1923 1933 में नली सेन गुपता के द्वारा जो है कॉंग्रेस की अधिश्ता की जाती है यहां तक सारी बात कलियर हो गई चलिए आगे बढ़ेंगे आखरी सवाल की और निम्लिकित मैं से भार्ती एरास्टी कॉंग्रेस के अधिश्ता थे लेकिन सुभास्चंद्र बॉस ने गांधी जी के सहयोगी या फिर करीवी व्यक्ति पट्टावी सितार मया को हरा दिया और यहाँ पे कॉंग्रेस के अध्यक्ष बन गए और इसी कारण से गांधी जी ने पाटिसिपेशन नहीं करी गांधी और सुभास्चंद्र बॉस की बी अबिसली हमारे आपके हम सभी के राष्ट पिता यानि की महात्मा गांधी ने करी थी तो चलिए यहां तक रहाए आगे भी इसका पार्ट अगर आपको चाहिए होगा तो नीचे कॉमेंट कीजिएगा वीडियो यहां तक देख लिए तो एक बार प्यार से दिल से जैहिन ज करेंगे थैंक यू सो मच पर वाचिन इस वीडियो वाचिन वीडियो थे वाव गुद देख